भारतीय संस्कृति की झलक से तो आप सभी चिर परिचित हैं। कई ऐसी मूर्तियां हैं जिनके रहस्य को आज तक कोई नहीं जान पाया। कई ऐसी जगह हैं जो अपने अंदर बहुत से राज समेटे हुए हैं। आज ऐसी ही एक जगह के बारे में हम आपको बताते हैं। त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से लगभग 145 किलोमीटर दूर एक जगह है, जिसे Unakoti के नाम से जाना जाता है। इस जगह पर कुल निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे पत्थर की मूर्तियां हैं। ये मूर्तियां यहाँ पर क्यों और कैसे हैं ये अब तक कोई नहीं जानता। ये मूर्तियां किसने बनाई, कब बनाई और क्यों बनाई, ये ऐसे सवाल हैं जो यहाँ आने वाले हर व्यक्ति को आश्चर्य में डालते हैं। सबसे ज़रूरी सवाल तो ये है कि निन्यानवे लाख निन्यानवे हज़ार नौ सौ निन्यानवे मूर्तियाँ क्यों, पूरी एक करोड़ क्यों नहीं? इस जगह के बारे में कई कथाएं भी प्रचलित हैं। उनमें से एक कथा है कि एक बार शिवजी और सारे देवी देवता कहीं जा रहे थे। बीच रास्ते में देवताओं ने इस जगह पर रुकने की सोची। शिवजी से सभी ने यहाँ पर रुकने का आग्रह किया। शिवजी ने रुकने की हाँ तो कर दी, लेकिन कहा कि सूर्योदय से पहले सभी को यहाँ से निकलना होगा। लेकिन सूर्योदय के पहले शिवजी ही उठ पाए और बाकी सभी देवताओं की नींद नहीं खुली, जिससे शिवजी क्रोधित हो गए और उन्होंने सारे देवताओं को पत्थर का बना दिया। इसलिए शिवजी को छोड़कर बाकी के निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे देवी देवता यहाँ पर पत्थर के बने हुए दिखाई देते हैं। ऐसी ही इस जगह को लेकर एक और प्रचलित कथा है जो पत्थरों की कारीगरी करने वाले शिल्पकार से जुड़ी है। बताया जाता है कि एक शिल्पकार भगवान शिव और माता पार्वती के साथ कैलाश पर्वत जाना चाहता था। शिवजी ने शिल्पकार के सामने एक शर्त रखी कि एक रात में उसे एक करोड़ मूर्तियों का निर्माण करना होगा, फिर वो उसे अपने साथ कैलाश पर्वत ले चलेंगे। शिवजी की शर्त सुनकर शिल्पकार जी जान से अपने काम में लग गया, लेकिन जब सुबह मूर्तियों की गणना की गई तो एक करोड़ में एक कम, यानी कि निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे ही मूर्तियां निकली। इस जगह का नाम Unakoti क्यों है ये भी हम आपको बता देते हैं। Unakoti का मतलब होता है एक करोड़ में एक कम, और यहाँ पर निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे मूर्तियाँ हैं जो एक करोड़ में एक कम है, इसलिए इस जगह का नाम Unakoti के नाम से प्रचलित है। ये तो इस जगह के बारे में कही जाने वाली कथाओं की बात है, लेकिन ये जगह रहस्यों से भरी है क्योंकि यहाँ पर दूर-दूर घने जंगल और दलदल भरे इलाके हैं। यहाँ आसपास कोई रहता भी नहीं, किसी के रहने का कोई निशान नहीं, तो फिर आखिरकार इस जगह पर इतनी सारी मूर्तियों का निर्माण क्यों और कैसे और किसने किया, ये एक बड़ा रहस्य है। यहाँ पहुँचने वालों को ये हमेशा अपनी ओर आकर्षित करता आया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.